Hello everyone, myself Manisha, welcome to MLT Education Point. आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि Histopathology का टॉपिक है और point of view main exam और Competitive Exam दोनों के लिए ये इंपॉर्टेंट है। सो वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। नाउ बात करते हैं हमारे लर्निंग पॉइंट की कि इसमें हम क्या-क्या पढ़ेंगे। तो principle of tissue processing, receiving and labelling, fixation, grossing, decalcification, fixation, dehydration, clearing, infiltration and impregnation और, और भी ऐसी इंपॉर्टेंट स्टेप्स के बारे में हम इसमें डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट हम बात कर Tissue Processing के बारे में। Tissue processing, the tissue processing is the heart of any tissue. Tissue processing जो है वो किसी भी टिश्यू के लिए एक हार्ट है। मतलब कि आपने अगर Tissue Processing अच्छे से करी है तो आप उसको डायग्नोस कर सकते हो। ये हम किसके लिए करते हैं tissue processing? For diagnosis of disease. Disease को डायग्नोसिस करने के लिए हम Tissue Processing करते हैं। किसी भी ऑर्गन के अंदर से हम टिश्यू को रिमूव करते हैं और जो भी इन्फेक्टेड एरिया है उसको हम डायग्नोस करते हैं। The tissue is removed from body for diagnosis of disease. Disease को डायग्नोसिस करने के लिए हम टिश्यू को रिमूव करते हैं। जैसे कि कोई भी, अ, सर्जिकल, सर्जिकल के द्वारा हमने, अ, टिश्यू को रिमूव किया है बॉडी से, तो जैसे कि बायोप्सी है, तो biopsy removing a piece of tissue from living person. जो लिविंग पर्सन, जब हम, अ, ऑपरेशन थिएटर में से, अ, डॉक्टर जो है उस, अ, टिश्यू को रिमूव करता है बॉडी से, तो वो क्या हो गया, लिविंग पर्सन से निकाला, तो वो हमारा हो गई biopsy. Autopsy removing a large tissue और ऑर्गन फ्रॉम डेड बॉडी, यानी कि हमें ऑर्गन या टिश्यू को अगर, अ, डिसीज़ को डायग्नोसिस करना है आफ्टर डेथ, तो फिर डॉक्टर उसमें से ऑर्गन या टिश्यू को निकालेगा बॉडी से और फिर उसे हम कहते हैं ऑटोप्सी। तो ये डेड बॉडी से जो रिमूव कर रहे हैं उसे हम ऑटोप्सी कहेंगे और लिविंग पर्सन से जो रिमूव कर रहे हैं उसको हम बायोप्सी कहेंगे। प्रिंसिपल क्या है Tissue Processing का? तो the aim of tissue processing is to embed the tissue in solid medium firm enough to support the tissue and enable thin section to be cut and in soft enough not to damage the knife or tissue and better microscopy. यानी कि इसका एम क्या है, मेन उद्देश्य क्या है Tissue Processing का, कि ये जो हमारा टिश्यू है उसको हम एक सॉलिड मीडिया में एम्बेड करेंगे और उसका एक थिन सेक्शन कट करेंगे। नाइफ से माइक्रोटोम जो भी हम यूज़ करते हैं उसे एक थिन सेक्शन कट करेंगे ताकि हम उसकी बेटर Microscopy कर सकें और उसको डायग्नोज कर सकें उस डिसीज़ को, इसलिए हम Tissue Processing करते हैं। नेक्स्ट है हमारा receiving and labelling of sample. जो भी सैंपल, अ, ज-, अ, कोई और laboratory से, हॉस्पिटल से हमारी लैब में आया है, तो हम सबसे पहले उसका प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन और उसका ओरिएंटेशन करेंगे। ठीक है, प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन एंड ओरिएंटेशन करेंगे।
एक मिनट, ठीक है। नेक्स्ट है the tissue be properly labelled so avoid any confusion. उसको हम लेबल्ड कर देंगे, जो भी हमारा लेबोरेटरी नंबर रहता है उससे, या हमारा जो भी रजिस्टर नंबर है उनसे, पेशेंट के नाम से, तो या फिर उसे एक स्पेसिफिक नंबर देके तो उसको लेबल कर देना है ताकि हमें कोई कंफ्यूजन नहीं हो। क्योंकि कई बार क्या होता है कि एक ही नाम के दो पेशेंट होते हैं, प्लस ये भी हो जाता है कि नाम तो एक है बट उनके फादर नेम या हस्बैंड नेम भी एक हो जाते हैं, तो इसलिए हमें उनको एक स्पेसिफिक नंबर दे के रखना है। When the specimen is received give a specific individual number, मैंने आपको बताया है। Properly complete histopathology requisition form containing patient name and sex, relevant clinical data, surgical finding, name of tissue submitted. हमें क्या करना है, जो Histopathology का जो हमारा रिक्विजिशन फॉर्म होता है उसको हमें पूरी तरीके से फिलअप करना है। उसमें नेम, एज, सेक्स, उसके रिलेवेंट का क्लिनिकल डाटा लिखना है, सर्जिकल फाइंडिंग लिखनी है, और जो सबमिट करके जा रहा है टिश्यू को उसका भी, ताकि ताकि उसके डाटा को अगर हमको बाद में भी स्टोर करके रखना है तो हमारे पास प्रॉपर जो है वो प्रॉपर उसकी जानकारी हो। उसके बाद हम बात करेंगे एक और इम्पॉर्टेंट स्टेप्स Fixation के बारे में, जो कि बहुत ही ज़रूरी है। जब कोई सैंपल आता है तो सबसे पहले हम ये चेक करेंगे कि उसमें Fixation प्रॉपर हुआ है या नहीं, क्योंकि Fixation सबसे ज़रूरी है। क्योंकि fixation is important due to prevent the tissue from autolysis and putrefaction. Fixation क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि वो टिश्यू को ऑटोलाइसिस और प्यूट्रिफैक्शन से बचाता है। अगर ऑटोलाइसिस और प्यूट्रिफैक्शन से हमारा टिश्यू बचा रहा तो हम उसको बेटर डायग्नोस कर पाएंगे। ऑटोलाइसिस मतलब कि कि खुद के ही एंजाइम के द्वारा सेल का डिस्ट्रक्शन होने लग जाता है। अगर सेल का डिस्ट्रक्शन हो गया तो हम डायग्नोस नहीं कर पाएंगे प्रॉपर जो हमें जो भी बीमारी के बारे में डायग्नोस करना है। प्यूट्रिफिकेशन मतलब आ, किसी भी बैक्टीरिया फंगाई के द्वारा जो है सेल का डिस्ट्रक्शन होना, तो ये Fixation उसको बचा के रखता है। और fill the tissue so they will not change their volume and shape during processing. और जब हम Tissue Processing करते हैं तो उसके शेप में, टिश्यू के शेप में और साइज में, उसके वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं आता है। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि उसकी वॉल्यूम को बचाए रखना, उसके शेप को बचाए रखना। अगर उसके शेप में, वॉल्यूम में कहीं चेंज नहीं होगा तो भी हम बेटर डायग्नोज कर पाएंगे। The most common fixative used in lab is ten percent formalin. Generally हम टेन परसेंट फॉर्मेलिन यूज़ करते हैं। उसके अलावा जैसे कि formalin, ethyl alcohol, picric acid, acetic acid. वैसे Fixation के ऊपर मैंने वीडियो बनाया है तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो। इन सब के ऊपर जो भी हम स्टेप पढ़ेंगे इन सब के ऊपर पर्टिकुलर वीडियो भी बनाएंगे, क्योंकि क्योंकि सबके बारे में डिटेल में पढ़ना एक वीडियो में संभव नहीं है। ठीक है, तो इस Fixation का वीडियो भी आप प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर देखिए, क्योंकि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है point of view main exam और Competitive Exam. नेक्स्ट है हमारा Grossing.
Grossing भी बहुत ज़रूरी है, जो कि एक पैथोलॉजिस्ट के द्वारा या फिर आप अगर आपको एक्सपीरियंस अच्छा है तो कर सकते हो। Grossing, the term grossing means inspecting the specimen, describing and measuring the tissue if needed and sectioning the tissue to be processed for diagnosis. Gross section that containing or suspected tumor cell. ये भी एक इम्पॉर्टेंट स्टेप है फॉर एक्यूरेट डायग्नोसिस के लिए। तो इसमें हम क्या करते हैं, जो भी हमारा टिश्यू और ऑर्गन है, जैसे कि ये है, तो इसमें जो इन्फेक्टेड एरिया है इसमें हम मतलब तीन चार जगह से टिश्यू को छोटे-छोटे पार्ट में इसमें से कट करके निकालेंगे, मेज़र करके। तो ये पैथोलॉजिस्ट के द्वारा ही कर सकते हैं, अगर आप एक्सपीरियंस हो तो आप भी कर सकते हो। तो टिश्यू को हम ऐसे छोटे-छोटे पार्ट में इसको मेज़र कर कट करके निकालेंगे। तो ये जो हमारा हमने टिश्यू निकाला है कट करके, तो ग्रॉस सेक्शन, तो ये हमारा क्या होगा, ग्रॉस सेक्शन जो कि कंटेनिंग है किससे, सस्पेक्टेड ट्यूमर सेल से कंटेन है, ठीक है। After labelling with soft lead pencil, tissue placed in small plastic cassette which hold the tissue. हमने इसको ये कट कर लिया है, इसके बाद अपन इस पर जो पर्टिकुलर नंबर है उससे हम लेबलिंग कर देंगे। सॉफ्ट लीड पेंसिल, हमें जनरल पेंसिल नहीं यूज़ करना है या पेन नहीं यूज़ करना है, क्योंकि क्या होता है जब हम प्रोसेसिंग करते हैं तो उसमें Dehydration, अल्कोहल और इनके द्वारा वो क्या होता है, वो रिमूव हो जाता है, तो आपको उससे कन्फ्यूज़न हो सकता है अगर आपने एक दो टिश्यू साथ में रखे हैं तो। तो इसलिए हम जो डायमंड पेंसिल आती है वो यूज़ करेंगे और उसके बाद में इसको प्लास्टिक एसिड में रख देंगे जो कि टिश्यू को होल्ड करके रखती है। मतलब एक छोटा सा बास्केट जैसा आता है इस टाइप का, उसमें हम टिश्यू को होल्ड करके रखते हैं, जो कि जब हमारी प्रोसेसिंग होती है तो ये पास्ट होता रहता है, टिश्यू इसमें ही रखा रहता है। नेक्स्ट स्टेप हमारी है Decalcification. Decalcification के ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया है, वो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो, ये भी इंपॉर्टेंट है। प्लस Decalcification हम कब करते हैं, decalcification is a process of complete removal of calcium salt from the tissue like bone, teeth and other calcified tissue following fixation. Decalcification की ज़रूरत हमें तब होती है जब हम कोई बोनी टिश्यू का यूज़ कर रहे हैं, लाइक जैसे कि बोन, टीथ, अगर ऐसे टिश्यू हैं तो उनमें से वो क्या है, हार्ड होते हैं बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, तो उसके कारण हमारा माइक्रोटोम की जो नाइफ है वो डैमेज हो सकता है जब हम टिश्यू की कटिंग करते हैं तब। तो इसलिए हमको उसमें से टिश्यू में से कैल्शियम को रिमूव करना रहता है, जिससे कि वो टिश्यू जो है हमारा सॉफ्ट बन जाता है। तो Decalcification क्या है, एक प्रोसेस है कंप्लीट रिमूवल ऑफ कैल्शियम, जिसमें से हम कैल्शियम को रिमूव करते हैं। Salt from like bone और टीथ, अदर कैल्सिफाइड फॉलोइंग Fixation के बाद। The fixe the specimen is soft enough to allow cutting with microtome knife, यानी कि जब हम कैल्शियम को रिमूव कर देते हैं, क्योंकि कैल्शियम के कारण ही हमारे बोन जो है वो हार्ड होते हैं।
तो उसको रिमूव करने के बाद में हमारा टिश्यू क्या बन जाएगा, सॉफ्ट बन जाएगा। तो हम जब माइक्रोटम नाइफ से कटिंग करते हैं तो उसकी कटिंग जो है वो ईजिली हो जाती है। Decalcification में हम कौन से रिएजेंट यूज़ करते हैं, एग्जाम्पल जैसे कि nitric acid, H C L, Gooding and Stahlwille's fluid. और भी इंपॉर्टेंट मेथड है Decalcification में जो कि मैंने आपको वीडियो में बताई है, तो वहाँ प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर देखें। नेक्स्ट स्टेप है हमारी tissue processing steps. Tissue processing step में कुछ स्टेप जो होती है वो हमारे ऑटोमेटेड टिश्यू प्रोसेसर के द्वारा होती है और कुछ हम मैनुअल करते हैं। सारी प्रोसेस को अब मैनुअल नहीं करते हैं क्योंकि ये टाइम कंज्यूमिंग मेथड है, इसलिए अब एक मशीन आती है जिसके द्वारा आप Tissue Processing की कुछ स्टेप जो है जिसमें होती है जैसे fixation, dehydration, clearing, infiltration and impregnation, बाकी की जैसे Embedding, Sectioning, ये हम मैनुअल। तो इन सब स्टेप के बारे में हम डिटेल में बात करते हैं। जैसे कि फर्स्ट है हमारा Fixation. Fixation मैंने आपको अभी बताया ही है कि Fixation क्यों इंपॉर्टेंट होता है। ये प्रिवेंट करता है टिश्यू को फ्रॉम ऑटोलाइसिस एंड प्यूट्रिफेक्शन और fix the tissue, they will not change their volume and shape during processing. The most common fixative used in lab is ten percent formalin. और एग्जाम्पल जैसे कि ये फॉर्मेलिन हम, सॉरी ये रिएजेंट हम यूज़ करते हैं Fixation में। तो ये मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, इसमें हम समय वेस्ट नहीं करते हैं, आगे चलते हैं। अब है हमारा Dehydration. Dehydration क्या होता है? डी का मतलब क्या होता है? हटाना। वो कहते हैं ना कि Dehydration पानी की कमी हो गई है, तो हमको यहाँ पानी की कमी करनी है। तो Dehydration मतलब कि water is completely removed from fix tissue because water is not miscible with wax. हमें क्या करना है, जो हमारा टिश्यू है उसमें से वाटर को रिमूव करना है, क्योंकि जो हमारा वाटर है वो हम पैराफिन वैक्स जब यूज़ करते हैं, आगे स्टेप में यूज़ करेंगे ब्लॉक बनाने के लिए, तो उस वैक्स के साथ ये वाटर जो है वो मिजिबल नहीं है, यानी कि सॉल्यूबल नहीं है, इसीलिए हमको इस पानी को निकालना पड़ेगा। प्रोसीजर क्या है हमारी, तो cassette are passed through a series of increasing या फिर ascending order from lower to higher concentration in alcohol. हमारे जो कैसेट में जो टिश्यू रखा हुआ है उसको हम पास करेंगे। ऑटोमेटेड में तो ऑटोमेटिकली हो जाता है, तो इसमें हम टिश्यू को पास करेंगे इंक्रीजिंग ऑर्डर में, यानी कि लोअर से हायर कंसंट्रेशन में इन अल्कोहल। अल्कोहल के अलावा भी अदर डिहाइड्रेटिंग एजेंट हम यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि acetone, dioxane, methyl alcohol, ethyl alcohol. Alcohol use करते हैं तो जैसे कि ये हमारा टिश्यू है, सबसे पहले हमने सेवेंटी परसेंट में रखा, फिर हम हायर कंसंट्रेशन की तरफ जाएंगे एटी परसेंट में, फिर हम जाएंगे नाइन्टी परसेंट में, फिर हम जाएंगे एब्सोल्यूट अल्कोहल में, तब जाके हमारा वाटर जो है वो कम्प्लीटली टिश्यू में से रिमूव हो जाएगा। तो हमने टिश्यू में से वाटर को रिमूव कर दिया है। अब नेक्स्ट हमारी स्टेप है इसमें Clearing.
Clearing जिसे हम डी अल्कोहलाइजेशन भी कहते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें से एक क्वेश्चन बनता ही है, point of view main exam भी और Competitive Exams भी। सो पूरा वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। इन सब के बारे में मैं डिटेल में भी पढ़ाऊँगी, बट इसमें से भी क्वेश्चन बन सकते हैं। तो Clearing और डी अल्कोहलाइजेशन कई बार ये पूछा भी जाता है कि जैसे dealcoholization is also known as, तो उसे हम Clearing भी कहते हैं। During dehydration water in the tissue has been replaced by alcohol. तो हमने Dehydration के समय क्या किया, वाटर को रिमूव करने के लिए हमने किसका यूज़ किया, अल्कोहल का। अब ये जो अल्कोहल है ये भी हमारे वैक्स के साथ मिजिबल नहीं है, ये भी हमारे वैक्स के साथ मिजिबल नहीं है, तो अब हमें अल्कोहल को भी रिमूव करना पड़ेगा। तो that paraffin wax is not alcohol soluble, we replace alcohol with a substance. तो हमें एक ऐसा सब्सटेंस यूज़ करना पड़ेगा जो कि अल्कोहल को भी रिमूव कर दे और हमारे वैक्स के साथ भी सॉल्यूबल हो। तो ऐसा रिएजेंट वो है हमारा जाइलिन। तो हम कहाँ थे, substance in which wax is soluble, wax में सॉल्यूबल हो। Clearing is required when dehydrating agent is not miscible with impregnating medium, embedding medium. Clearing हमें तब रिक्वायर्ड होती है जब हमारा डिहाइड्रेटिंग एजेंट जो है वो मिजिबल नहीं होता है Embedding मीडियम के साथ में, इम्प्रेजनेटिंग मीडियम के साथ में। तो हमने अल्कोहल यूज़ किया है तो वो अल्कोहल वैक्स के साथ मिजिबल नहीं है, तो उसको हमें रिमूव करना पड़ेगा। और उसके लिए हम यूज़ करेंगे reagent xylene, toluene, benzene, chloroform, carbon tetrachloride. ये रिएजेंट हम उसमें यूज़ कर सकते हैं। Process at least two bath in clearing agent for one hour. Two bath की नीड हमें होती है Clearing एजेंट के लिए लगभग वन आवर के लिए। तो हमने Clearing भी कर दी है, यानी कि अल्कोहल को भी रिमूव कर दिया है। अब हमारे टिश्यू के अंदर क्या बचा है, जाइलिन। क्या बचा है, जाइलिन, जो कि वैक्स के साथ मिजिबल है। तो अब हमारी जो नेक्स्ट प्रोसेस होगी वो होगी इनफिल्ट्रेशन एंड इम्प्रेजनेशन। क्या होगी, इनफिल्ट्रेशन एंड इम्प्रेजनेशन। इम्प्रेजनेशन का मतलब होता है means diffuse wax in the tissue by replacing the xylene. Means wax जो है वो जाइलिन के अंदर क्या हो गया, डिफ्यूज होगा, सॉरी टिश्यू के अंदर डिफ्यूज होगा और जाइलिन को रिमूव करेगा। जैसे कि ये हमारा टिश्यू है। चलो आगे मैंने इसकी इमेज लगा रखी है तो मैं उसमें आपको बता दूंगी, अभी इसको हटा दे। नेक्स्ट बात करते हैं इनफिल्ट्रेशन की। Infiltration, clearing agent is eliminated from the tissue by diffuse in the surrounding melted wax. Infiltration मतलब कि क्रिएजिंग, जो Clearing एजेंट हमने यूज़ किया है जाइलिन, उसको हम एलिमिनेटेड करेंगे फ्रॉम टिश्यू से, हटाएंगे और डिफ्यूज़ करेगा वैक्स को, सराउंडिंग मेल्टेड वैक्स।
प्रोसीजर इसकी क्या है, replace xylene with paraffin, two bath in melted paraffin one hour, at least दो से तीन बाथ की हमें ज़रूरत होती है। और हम मेल्टेड पैराफिन वैक्स से यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए हमें टेम्परेचर की ज़रूरत होगी, तो वो कितना होगा, between fifty to sixty degree Celsius. Remove all bubbles, उसके अंदर कोई बबल्स नहीं होने चाहिए जब हम उसको हीट करते हैं तब। नेक्स्ट इसमें हम हमारा है amount of wax should be twenty five to fifty times the volume of tissue, यानी कि जो हमारी टिश्यू का जो वॉल्यूम है, जो वैक्स की वॉल्यूम है वो हमारे टिश्यू से बीस से पचास गुना होने चाहिए ताकि वो वैक्स जो है उसके अंदर अच्छे से डिफ्यूज़ हो जाए। The tissue place three change in wax, at least three से चेंज जो है इसमें हमको नीड होती है। Eight to six hour time need for impregnation के लिए कम से कम आठ से छः घंटे लग सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको इमेज में बताया है कि ये जो हमने Clearing एजेंट यूज़ किया था जाइलिन, जिसके अंदर ये टिश्यू रखा हुआ है, उसके बाद में ये पास्ट होगा कहाँ पे, हमारे वैक्स के अंदर, जहाँ पे ये जाइलिन को जो क्लियर करेगा, ठीक है। उसके बाद में फिर हम उसको इन्फिल्ट्रेशन करेंगे ताकि बचा हुआ जाइलिन भी रिमूव हो जाए। फिर एक बार और अगर हम बात करेंगे तो कम्प्लीटली जो है वो जाइलिन रिमूव हो जाएगा और वैक्स उसके अंदर डिफ्यूज़ हो जाएगा। तो ये जो ऑटोमेटेड टिश्यू प्रोसीजर में जो स्टेप होती है वो हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम उसके बाद में Embedding करेंगे, जो कि मैनुअल ब्लॉक बनाते हैं हम। पर एक बार मैं आपको जो ऑटोमेटेड टिश्यू प्रोसीजर जो होती है वो भी बता देती हूँ। इसमें क्या होता है, place the solution in paraffin in respective beakers of the equipment. इस तरीके से जो बीकर लगे हुए होते हैं, ठीक है, उन बीकर में हम जो पैराफिन रखा, सॉल्यूशन रखा हुआ होता है, फिक्सेटिव Clearing एजेंट के लिए सब रखे हुए होते हैं, बीकर होते हैं सभी के। इसमें हम टिश्यू को जो कैसेट होती है उसको रख देते हैं। Timing lever is set zero and the machine at started at required time, और the basket with the cassette automatic change position. इसमें जो कैसेट रखी हुई होती है वो ऑटोमेटिक अपनी पोजीशन को चेंज कर लेती है जो टाइमर लगा हुआ होता है उसके हिसाब से। तो take bath in different reagent kept in beaker in order to accomplish dehydration, clearing, infiltration. इस तरीके से रखा हुआ होता है हमारा, जैसे ये Clearing के लिए है, ये Dehydration के लिए है, तो इस तरीके से वो ऑटोमेटिक जो है उसमें उनके टाइम के हिसाब से वो चेंज होता रहता है। और इसका फाइनल डिप जो होता है वो हमारा वार्म पैराफिन में होता है। अभी जो लास्ट प्रोसेस देखी है हमारी वो क्या थी, हमारी इम्प्रेजनेशन और इन्फिल्ट्रेशन। और cassette are open next day morning for embedding. उसके बाद हम कैसेट को ओपन करेंगे नेक्स्ट डे फॉर Embedding के लिए। तो यह टिश्यू जो ऑटोमेटिक टिश्यू प्रोसेसर जो होती है वो इस तरीके से होती है। नेक्स्ट मैंने इसमें बताया है जैसे कि सेवेंटी परसेंट हमने रखा सबसे पहले, सॉरी सबसे पहले हम जैसे फिक्सेटिव, फिक्सेटिव के बाद में हमने Dehydration के लिए रखा है, तो इसमें हमने seventy percent, eighty percent, ninety five percent और एब्सोल्यूट एल्कोहल के लिए। उसके बाद हम करेंगे Clearing डे एल्कोहलाइजेशन, तो उसके लिए हमने जाइलिन यूज़ किया है। उसके बाद हम एटलीस्ट थ्री बाद में हम उसको पैराफिन वैक्स में रखेंगे, वार्म पैराफिन वैक्स, जिसे हम इन्फिल्ट्रेशन एंड इम्प्रेजनेशन कहते हैं। तो ये ऑटोमेटेड टिश्यू प्रोसीजर।
नेक्स्ट आता है हमारा Embedding, जिसे हम कास्टिंग और ब्लॉकिंग भी कहते हैं, कास्टिंग और ब्लॉकिंग भी कहते हैं। The infiltrate and impregnation tissue is placed in warm liquid paraffin. जो हमारा वार्म लिक्विड पैराफिन होता है, तो इसमें ये जो एल मोल्ड मैंने आप इसमें बनाया है, तो इस तरीके का होता है एल मोल्ड, जिसे हम ल्यूकॉट्स कहते हैं। तो इसमें हम क्या डालेंगे, जो हमारा वार्म लिक्विड पैराफिन है इसके अंदर डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें जो हमारा इम्प्रेजनेट और इनफिल्ट्रेट टिश्यू जो है उसको इसमें रखेंगे। रखने के बाद में इसको जब हम कूलिंग करवाते हैं, आफ्टर कूलिंग, तो यहाँ पे एक ब्लॉक बन जाता है। जब इसको हम हटा लेते हैं इस एल मोल्ड को, तो हमारा एक ब्लॉक बन जाता है। इसके अंदर से हम ब्लॉक निकालते हैं ना, तो वो एक ब्लॉक बन। लिखोट्स एल पीस की बात करें तो they are two L piece which are made on metal, usually brass. ये जो एल पीस दिख रहे हैं आपको, ये जो है वो मेटल के बने हुए होते हैं। इसकी प्रोसीजर की बात करें हम तो प्रोसीजर में paraffin wax is first melt 56 degree Celsius to 58 degree Celsius and filter through coarse filter paper के द्वारा हम इसको फिल्टर कर लेंगे और हमें मेल्ट पैराफिन वैक्स यूज़ करना है। उसके बाद जो हमारा एल मोल्ड था उसको हम फिल कर देंगे इस पैराफिन वैक्स से। प्लेस टिश्यू इन मोल्ड, इसके बाद में टिश्यू को इसमें प्लेस कर देंगे। Mould is then placed in a container of cold water और रेफ्रिजरेटर फॉर 10 टू 20 मिनट के लिए हम उसको कोल्ड वाटर में या फिर रेफ्रिजरेटर में रख सकते हैं इसको कूल करने के लिए, ताकि इसमें से उस ब्लॉक को हम निकाल सकें। When block are hard they are removed from mould. अगर वो हार्ड हो जाए थोड़ा सा तो उस माउल्ड से हमको इसे रिमूव कर लेना है और इस तरीके का हमारा ब्लॉक बन जाएगा और इसी के अंदर हमारा क्या है, टिश्यू है। अब हमारा ब्लॉक बन के कंप्लीट हो गया है। अब हम इसकी Sectioning कर सकते हैं। Sectioning में हम सबसे पहले क्या करेंगे, ट्रिमिंग करेंगे, यानी कि trimming of tissue block for surplus wax is remove and expose a suitable area of tissue for sectioning. यानी कि जैसे कि हमारा ये क्या है, हमारा एक मिनट, ये क्या है हमारा, ये जो हमारा ब्लॉक है और हमारा टिश्यू यहाँ पे है, तो ये जो इसके ऊपर का वैक्स है ये इसको हमें हटाना होगा। तो सरप्लस वैक्स इज रिमूव्ड, तो वो हम ट्रिमिंग के द्वारा हटाएंगे और हमारा जो टिश्यू है वहाँ पे हमें पहुँचना है, तो उसके लिए हम ट्रिमिंग करके उस वैक्स तक पहुँच जाएंगे। उसके बाद में हम इसका Sectioning जो है वो कर सकते हैं। तो इसीलिए हम ट्रिमिंग करेंगे। After trimming the tissue cut into the section with the help of microtome. जब हम ट्रिमिंग कर लेंगे, हमारे, अ, टिश्यू तक पहुंच जाएंगे, उसके बाद में हम उसकी Sectioning करेंगे, तो वो किसकी हेल्प से करेंगे, माइक्रोटोम की हेल्प से। Fix the block in the block holder on the microtome knife in such a position. जो हमारा माइक्रोटोम होता है, माइक्रोटोम भी बहुत सारे टाइप्स के होते हैं, उनके बारे में भी हम पढ़ेंगे, तो उसका एक पर्टिकुलर वीडियो भी मैं बना दूंगी। अ, उसके बाद में हमने क्या किया, अ, जो नाइफ है उसको हमने उसकी पोजीशन पर सेट कर दिया है और हमारे जो ब्लॉक है उसको भी ब्लॉक होल्डर में रख दिया है। Set the microtome on cutting state, cut sufficient section in, uh, 3 to 5 micrometre. उसके बाद में हम माइक्रोटोम की हेल्प से एक थीन सेक्शन कट करेंगे।
जैसे ही थिन सेक्शन कट होगा, अ, हमारा जो ये वार्म वाटर रखा हुआ है उसमें हम इसको, अ, इसमें फ्लोट करवाएंगे on warm water bath on fifteen minute, fifteen minute के लिए, ताकि that help remove जो रिंकल्स आए हैं हमने माइक्रोटोम से इस तरीके से जो रिंकल्स आ जाते हैं उसको रिमूव करने के लिए हम इसको वार्म वाटर बाथ में रखेंगे। Then fifteen minute picking up section on slide in achieved by immersing the slide with adhesive Mayer's egg albumin gelatin. यानी कि आफ्टर फिफ्टीन मिनट के बाद हम क्या करेंगे, ये जो हमारी स्लाइड है उस पर सेक्शन को, अ, जो भी है हमारा सेक्शन उसको लेंगे, immersing the slide with adhesive, यानी कि सब पहले हमें क्या करना है, जो मेयर्स एग एल्बुमिन लगाना है, एडेसिव जिसे हम कहते हैं, या फिर जिलेटिन उसको लगाना है। उसके बाद में हम उस टिश्यू को उठा के हमारे इस स्लाइड पे रख देंगे। Then हम ड्राइंग करेंगे उसका। Section kept in incubator at sixty degree Celsius for twenty to sixty minute, उसको अच्छे से ड्राई होने देंगे। अब हमारा ड्राइंग भी कंप्लीट हो गया, हमने टिश्यू भी स्लाइड पे ले लिया, पर अब अभी भी हम Staining नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि हम उससे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, Deparaffinization, यानी कि ये जो वैक्स है इसके ऊपर लगा हुआ है उस वैक्स को भी हमें रिमूव करना पड़ेगा प्रॉपर Staining के लिए। तो चलो अब हम वैक्स को रिमूव करते हैं, जिसे हम कहेंगे Deparaffinization. जैसे कि वाटर को रिमूव करने के लिए हमें क्या, हमने क्या कहा, Dehydration. अल्कोहल को रिमूव करने के लिए हमने कहा डी अल्कोहलाइजेशन। उसी प्रकार पैराफिन को रिमूव करने के लिए हम क्या कहेंगे, Deparaffinization. Deparaffinization is to remove the paraffin into the tissue before staining. ये यहाँ पे थोड़ा सा हट गया है तो ये बी फोर है। बी फोर Staining से पहले हम क्या करेंगे, पैराफिन को रिमूव करेंगे। तो the slide are deparaffinized by hydration step के द्वारा हम इसको डी पैराफिनाइज करेंगे। सॉरी, ये यहाँ पे गलत टाइप हो गया है। तो the slide are deparaffinized by, यहाँ पे हमारा आएगा जाइलिन, हम जाइलिन के द्वारा इसको डी पैराफिनाइज्ड करेंगे। तो first dip the slide in xylene jar to complete remove of paraffin wax. Paraffin को रिमूव करने के लिए हम जाइलिन का यूज़ करेंगे। उसके बाद में हम इसे जाइलिन को भी रिमूव करना है, तो जाइलिन को रिमूव करने के लिए हमने जो प्रोसेस यूज़ करी है उसे हम कहेंगे hydration step. Then used alcohol for remove xylene. Xylene को रिमूव करने के लिए हम किसका यूज़ करेंगे, अल्कोहल का यूज़ करेंगे इन डिसेंडिंग ऑर्डर। उधर हमने क्या लिया था, Dehydration में हमने लिया था असेंडिंग ऑर्डर, यानी कि हमने सबसे पहले सेवेंटी परसेंट, एट्टी परसेंट, तो वो असेंडिंग ऑर्डर था। इधर हम हाइड्रेशन के लिए हम क्या लेंगे, डिसेंडिंग ऑर्डर। जस्ट अपोजिट है उसका कि हमने Dehydration के लिए हमने असेंडिंग लिया था और हाइड्रेशन के लिए हम ले रहे हैं डिसेंडिंग ऑर्डर, यानी कि हायर टू लोअर कंसंट्रेशन में इसको नाइन्टी परसेंट में डिप करेंगे, फिर एट्टी परसेंट, सेवेंटी परसेंट, फिर फाइव फिफ्टी परसेंट।
इसमें हम इसको ज़्यादा देर तक डिप करके नहीं रखेंगे, thirty to sixty second and then distil water. उसके बाद हम इसको डिस्टिल वाटर में डाल देंगे, डिप करके निकाल लेंगे। मतलब Deparaffinization के बाद हमने हाइड्रेशन भी कर लिया। उसके बाद हम करेंगे Staining. Staining जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, अगर आपने Staining अच्छे से करी है तो आप उसको बेटर डायग्नोस कर सकते हो। Stain the section with routine stain haematoxylin and eosin, ये पीछे एन है और यहाँ पे सेक्शन है। Stain the section with routine stain haematoxylin and eosin जो कि एक रूटीन स्टेन है, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है हेमेटॉक्सिलिन और इओसिन मेथड, जिसमें हेमेटॉक्सिलिन जो है वो न्यूक्लियर Staining के हम के लिए हम यूज़ करते हैं और इओसिन जो है वो साइटोप्लाज्म के लिए, रेड ब्लड सेल्स के लिए, कोलेजन के लिए, मसल फाइबर्स के लिए यूज़ करते हैं। तो हिस्टोलॉजी में यूज़ होने वाली हेमेटॉक्सिलिन और इओसिन जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है, मेथड है। First stain with haematoxylin solution for fifteen minute. First हम हेमेटॉक्सिलिन सॉल्यूशन से इसको स्टेन करेंगे फिफ्टीन मिनट के लिए। Wash with running tap water, dip the slide in zero point five percent H C L, फिर rinse with tap water thirty to sixty second. Then हम इसको डिप करेंगे slide in dilute ammonia water में, फिर वॉश कर लेंगे in tap water and rinse ninety five percent alcohol. इसमें समझाने जैसा कुछ नहीं है, स्टेप बाय स्टेप है। Dip the slide in eosin for ten to sixteen second, sixty second and drain the solution. और भी कई अलग अलग टाइप की Staining यूज़ होती है जिसमें हम हेमेटॉक्सिलिन और इओसिन का यूज़ करते हैं। तो इसमें ये सारे स्टेप हैं, आप इन सारे स्टेप को अच्छे से करें ताकि हमारी Staining जो है वो अच्छे से हो और हम उसको बेटर डायग्नोज कर सकें। नेक्स्ट स्टेप हमारी आती है Dehydration एंड Clearing. अब फिर से हमें Dehydration करना पड़ेगा और उसकी Clearing करनी पड़ेगी, क्योंकि हमने Staining में क्या किया है, वाटर के साथ उसको स्लाइड को मिलाया तो हमारे टिश्यू के अंदर जो है वो वाटर जा चुका है, तो फिर से हमें Dehydration करना पड़ेगा। तो हम bath the slide in seventy percent, ninety percent, hundred percent for thirty to sixty second for dehydration. Water को रिमूव करने के लिए हम वही जो पहले वाली प्रोसेस यूज़ करेंगे, बट इसमें हम उसको थर्टी टू सिक्सटी सेकेंड के लिए डिप करेंगे। फॉर Clearing करेंगे, place the slide in xylene eighty to sixty second, यानी कि हमने वाटर को रिमूव करने के लिए अल्कोहल में डीप किया है, तो फिर से हम उसे अल्कोहल को रिमूव करने के लिए हम उसको जाइलिन में डीप करेंगे एटी टू सिक्सटी सेकेंड के लिए। Then हम फिर Mounting करके Microscopy कर सकते हैं। Mounting में drain the excess xylene and mount with D P X और Canada balsam with a cover slip. जो एक्सेस जाइलिन है हमारा उसको हम क्या करेंगे, ड्रेन करेंगे, फिर माउंट कर देंगे किससे, डी पी एक्स से या फिर कनाडा बाल्सम से, with a cover slip use करेंगे उसके बाद में। Then हम फाइनल हमारी Microscopy स्टेज पे आ जाते हैं। अब आप Microscopy करके डायग्नोस कर सकते हो। Analyse the cellular morphology and tissue distribution to deduce whether tissue to regions has abnormalities जो भी है टिश्यू के अंदर वो आप कैंसर को डायग्नोस कर सकते हो। तो ये Microscopy भी हमारी कंप्लीट हो चुकी है। नाउ हमारी Tissue Processing कंप्लीट हो चुका है, जिसमें हमने कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप के बारे में डिस्कस किया। इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। So thanks for watching, do like, subscribe and share.